शाह जहां को ताजमेल सफेध ही क्यों बनवाना पड़ा और आज आप एक ऐसे घर को देखने वाले हैं जिसे किसी और चीज़ से नहीं बलकि आइफोंस का इस्तमाल करते हुए ही बनाया गया है और क्या कभी आपने सोचा है कि आकिर अब नौर्ट कोरिया का कोई भी नागरि होती है लेकिन क्या आपको बता है कि अगर आप यही काम बर्लिन में करते हैं तो आपको कभी भी धकान महसूस हो ही नहीं सकती असल में दोस्तों बहुत ही कम लोगों को यह मालूम होगा लेकिन बर्लिन की आल्मोस्ट सभी सब्वेज में कुछ ऐसी इटिबल टिकिट्स को भी दिया जाता है जिसको की ट्रेवल के बाद आप कुछ इस तरीके से खा भी सकते हैं उससे भी ज्यादा अमेजिंग बात यह है दोस्तों कि इन टिकिट्स को कुछ ऐसे नेचरल केमिकल्स करते हुए बनाया जाता है कि जैसे ही कोई भी इंसान इने कंजियूम करता है उसक दिमाग और शरीर पूरे ही तरीके से शान्त और रिलेक्स हो जाता है और यही वो कारण है जिसके चलते हुए बरलिन में लंबी से लंबी ट्रेवल करने के बाद भी कोई भी पैसेंजर कभी ठकता ही नहीं है मतलब अब क्या ही कहने इस कॉंसेप्ट के पैक नमर 19 स्क्रीन पर आपको उनी ट्यूनी केट्स के द्वारा एक जगे से दूसरी जगे ट्रेवल करते हुए उनी अमेजिंग सी वेप्स को एक ड्रेगन की शेप में बनाता हुआ दिखाया जा रहा है और इसे देख आप ही कह सकते हैं कि आज आपने कुछ भी रेर तो जरूर कनेक्शन है ही नहीं असमन दूसरी ये शेहर है फ्रेंस का कैप दी एज जहांके एक लॉक के अनुसार अगर आप इस शेहर के किसी भी रेस्टोरेंट, मॉल या फिर पब्लिक प्लेस में बिना कपड़ों के घूमना चाते हैं तो आप इस चीज को बेज़िजग कर सकते हैं और यही वो कारण है जिसके चलते हुए ये शेहर दुनिया के कुछ सेलेक्टिड ऐसे शेहरों में से एक शेहर है जहांके 90% लोग कभी भी कपड़े बेहनते ही नहीं हैं मतलब आप छोड़ी दो क्या ही कहने क्या आपको पता है कि अभी हाल ही में अमेरिकन स्पेस एजेंसी नैसा के दोरा एक इतिहास को रच दिया गया है असब दोस्तों नासा के एक स्पेस क्राफ्ट दपारकर सोलर प्रोब ने सबसे पहली बार सन की अपर एट्मोस्फेरिक लेयर को टच किया है जिसका की टेंपरेचर 9,99,726 डिगरी सेल्सियस के आसपास रहता है और इसलिए इस कारणा में को next to impossible माना जा रहा है तो अगर इस चीज इतनी जादा awesome है तो इसकी एक exclusive वीडियो क्लिप दिखाने की जिम्मेदारी तो इस चैनल की बनती ही है दोसर वेब की स्क्रीम बर आपको उसी एतिहासिक कारणा में की एक बेहदी exclusive वीडियो देख रही है जिसे देख आप ही कह सकते हैं कि आज आपने कुछ बेहदी दिल्चस्प तो जरूर देखा है तो माइंडिया आर्मी इनी तरीके के और जादा amazing amazing facts दिखने के लिए आप इस चैनल को subscribe कर उस bell icon को press कर सकते हैं Fact No.16 क्या आपको बता है कि इस दुनिया में scooters के invention से पहले ही UK में कुछ इस तरीके के pedal mini scooters को बना का तयार किया गया था जिनकों की एक जगे से दूसरी जगे चलाने के लिए कुछ इस तरीके से पैरों से push किया जाता था Amazing बात ये थी दोस्तों कि ये pedal scooter उस time period के दौरान बहुत बड़े scale में UK में famous भी हुए थे बट unfortunately जैसे ही motorized scooters को market में लाया गया इस amazing सी technology को ठंडे बस्ते में डालना पड़ा सच में rare Fact number 15 दूसरी सीरीज में मैंने आपको दुनिया भर की महंगी से महंगी चीज़ें तो दिखाई ही हैं लेकिन इससे ओलट क्या आपको पताएगि इस पूरी दुनिया का सबसे महंगा अंडर्वेयर कौन सा है and most important कि आपने उसे देखा है दूसरी वेब की screen पर आपको जो अंडर्वेयर देख रहा है उसे Spartan के नाम से जाना जाता है और यह अभी तक का सबसे महंगा बनाया गया अंडर्वेयर है जिसकी कीमत इंडियन करेंसी के हिसाब से लगबा 31,000 रुपे के आसपास है असबने दूसरी इसको बनाने वाली कंपनी का यह दावा है कि यह अंडर्वेयर 99% radiation को कभी भी human skin तक पहुचने ही नहीं देता जिसके चलते हुए इस अंडर्वेयर की कीमत को इतना जादा हाय रखा गया है और इस tendency के तयत हमारा brain injured होने के बाद 90% cases में खुद को ही heal कर लेता है लेकिन सबाल तो यह है कि क्या कभी आपने एक human brain को खुद को heal करते हुए देखा है नई तो माइंडिया आर्मी तैयार हो जाईए कुछ बेहदी दिल चस्प देखने के लिए दोस्तों भी आपकी स्क्रीम पर आपको एक human brain के द्वारा अपनी damage हुई blood vessels को दुबारा से repair कर connect करता हुआ दिखाया जा रहा है और इस वीडियो के लिप को देखने के बाद आप यह कह सकते हैं कि आज आपने थियोरी से उपर उठ हकीकत में कुछ बेहदी इंटरस्टिंग तो जरूर देखा है दोस्तों अगर मैं आपसे पूछूँ कि एक टायर की shape क्या होती है तो आप मैंसे almost लोग बोलेंगे goal लेकिन क्या हो कि अगर मैं आपसे कहूँ कि भविश्य में आने वाले tires हमें goal shape की बजाए अलग-अलग shapes के भी देखने को मिल सकते हैं क्या आप मेरी बात पर विश्वास करेंगे असल में दोस्तों साल 2018 में USA की ground x vehicle technologies के दोरा USA army के लिए कुछ इस तरीके के auto shape changer wheels को बना का तयार किया गया था जो कि अपने आप ही road situations के according कुछ इस तरीके से अपनी shape को change करके उस vehicle को maximum speed, stability और performance provide कराते थे Amazing बात ये दोस्तों कि अब ये company इस technology को army से बाहर निकाल आम लोगों के लिए भी ला रही है तो ये कहना कि future में हमारी car के अंदर भी कुछ इस तरीके के tires हमें देखने को मिलेंगे ये काफी हद तक सही ही होगा Fact No.12 क्या आपको पता है कि एफरिका में मौझूद फुलिनी ट्राइब में शादी की परंपरा एक ऐसे level पर पहुँच गई है जिसे देख आपकी भी आँके फटी की फटी रह जाएंगी असल में दोस्तों इस समुदाय में जब भी कोई भी लड़का लड़की देखने जाता है तब उस लड़की के घर वाले उस लड़के को कुछ इस तरीके से बहुत बुरी तरीके से पीटे हैं और अगर वो लड़का उस पिटाई के दौरन जिंदा बच जाता है तो ये समझा जाता है कि वो लड़का उस लड़की के लिए बिलकुल ही परफेक्ट है और उसी के बाद उस लड़के की उस लड़की के साथ शादी कर दी जाती है वैसे अगर ये परता हमारे देश में आ जाए तो भाई कुवारा रहना ही काफी जादा बेटर आप्शन है दोस्त हम सभी ने बचपन में इस गेम को तो जरूर खेला होता है असमन दोस्तों पाउलो के नाम बिना अपनी पलकों को जपकाए काफी लंबे समय तक किसी एक ऑबजेक्ट को देखने का वर्ड रेकॉर्ड हासिल है जिसमें इन्होंने एक घंटा, सत्रे मिनट और तीन सेकिंड तक बिना अपनी पलकों को जपकाए एक अबजेक्ट को देखा था आज तक भी इनके इस वर्ड रेकॉर्ड को कोई भी ब्रेक नहीं कर पाया है विच इस क्वाइट इंक्रेडिबल क्या आपको पताएगा अभी हाल ही में नौर्थ कोरिया ने अपने नागरिकों के हसने और ड्रिंक करने पर ही पाबंदी लगा दी थी लेकिन आखिरेक कंट्री को ऐसा क्यों करना पड़ा असलमें दूसरों North Korean Government ने अपने पूर्व नेता किम जॉन इल की दसमी पुने तिती पर उनको शद्धानजली देने और उनके बेटे और वर्तमा नेता किम जॉन उनके प्रती लोगों से जोर जबरदस्ती वफदारी दिखाने के चकर में वहां की सरकार के दोरा North Korea के लोगों पर 11 दिन तक हसने और ड्रिंक करने पर ही पाबंदी लगा दी और ये चीज अपने अब में काफी ज़ादा अजीब थी जहां पर एक देश के नागरिकों को जोर जबरदस्ती हसने से ही रोक दिया गया था मतलब वैसे ही इस इंसान की चकर में North Korea में मनुसियत फैली रहती ह लेकिन अब तो ये इस चीज को एक्स्ट्रीम लेवल पर ले गए हैं चॉकलेट प्रतिमा बन गई है सच में शानदार अब को बता है कि इसराइलिस पूरी दुनिया का सबसे पहला ऐसा देश बन चुका है जिसने अपने आल्मोस्ट सभी पब्लिक प्लेसिस में कुछ इस तरीके की अजीब सी वाल्स को स्टॉल किया है लेकिन आखिर ये बला क्या है असलने दुस्तों इन वाल्स को मेमोराइजिंग वाल्स के नाम से जाना जाता है और इन्हें कुछ इस तरीके से डवलप किया जाता है कि ये हवा की तुरू रोटेट करके अपनी शेप को चेंज करते हुए बहुत बड़े अमांट में इलेक्रिसिटी को प्रेड्यूस करती है जिसका की इस्तिमाल उसी पब्लिक प्लेस को रात में रोशन करने के लिए किया जाता है और ये वास्तम में परफेक्ट एक्जांपल है एक्स्ट्रीम लेवल की क्रियेटिविटी का दोस्तों आपने हमारे देश के दौरा बनाई गई काफी महंगी महंगी चीज़ें या फिर मॉन्यूमेंट्स तो जरूर देखे होंगे लेकिन अगर मैं आपसे पूछो कि भारत के इतिहास का अभी तक का सबसे महंगा प्रोजेक्ट कौन सा है जिसकों की इसरों के दौरा साल 2030 के आसपास स्पेस में लॉंच किया जाएगा और दोस्तों बात अगर इसकी कीमत की की जाए तो ये लगबग 80,000 करोड रुपे के आसपास खर्च करने के बाद बनेगा और यही वो कारण है जिसके चलते हुए ये प्रोजेक्ट इंडिया के एतिहास का अभी तक का सबसे महंगा और बड़ा प्रोजेक्ट माना जा रहा है तो माई इंडिया अर्मी इस अमेजिक फैक्ट पर इस वीडियो पर एक लाइक तो बनता ही है दूसर जहां इस दुनिया के बहुत से देश पॉपुलेशन को कंट्रूल करने के लिए लोगों को जागरू कर रहे हैं तो वही क्या आपको पताएगी इस दुनिया में एक ऐसा देश भी मौजूद है जहां पर अगर आपके घर में कोई भी बच्चा पैदा होता है तो वहां की गवर्मेंट आपको दो लाग रुपे इनाम के तर्च पर देती है लेकिन आके रहसा क्यूं? असल में दुसर बहुती कम लोगों को ये मालूम होगा लेकिन ग्रीस की पॉपुलिशन बहुत तीजी के साथ कम होती हुई चली जा रही है और अगर ऐसा ही चलता रहा तो आगे आने वाले 10 सालों में यहां की पॉपुलिशन मातर 30 लाख ही रह जाएगी जिससे उभरने और अपने देश को वापस ट्रेक पर लाने के लिए ग्रीस गवर्मेंट साल 2020 के बाद पैदा हुए हर एक बच्चे के पेरेंट्स को इनाम के तर्च पर 2 लाख रुपे दे रही है मतलब अलगी लेवल का लोजिक है ये तो क्या आपको बताए कि पिछले काफी लंबे समय से बहुसे पाइलेट्स के दौरे एक कंफर्म किया गया है कि उन्होंने पैसिफिक ओचियन के उपर काफी अजीब सी लाइट्स को देखा है और इसकी एक एक एक्सक्लोजिव वीडियो को अभी हाल ही में एक पाइलेट के दौरा रिकॉर्ड भी किया गया है दोस्तों भी आपकी स्क्रीन पर आपको जो वीडियो दिख रही है उसे 39,000 फीट की उचाई से पैसिफिक ओचियन की उपर शूट किया गया है और इस वीडियो किलिप में आप भी उन अजीब सी लाइस को ट्रेवल करते हुए देख सकते हैं यह दोस्तों कि आज तक भी कोई भी एक्सपर्ट सी पता नहीं लगा पाया है कि आखिर यह बला क्या है वैसे आपको क्या लगता है यह क्या हो सकता है आप अपनी रैकॉमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा जैसे किम सभी जानते हैं कि हर देश के बड़े बड़े यूट्यूबर्स पर मन्त लाको रुपे अर्म करते हैं लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि आखिस साल 2020 में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले यूट्यूबर कौन सा था और यह चीज अपने आप में एक रिकॉर्ड है दूसे अला फैक्ट करेंट पर की तच पर है आप होता है कि अभी हाल ही में दूबई गवर्मेंट 100% पेपरलेस होने वाली दुनिया की सबसे पहली गवर्मेंट बन गई है अमीजिंग बात ये है दोस्तों कि अब दूबई गवर्मेंट के सभी इंटरनल और एक्स्टरनल लेंदिन और प्रिक्रियां 100% डिजिटल रूप में की जाएंगी जो चीज वास्तम है काफी जादा इंप्रेसिव जरूर है दूस्तों हम सभी अपने घरों की वाल्स को अट्रेक्टिव दिखाने के लिए उन्हें अलग-लग चीजों से डेकुरेट या फिर पेंट कराते हैं लेकिन क्या आपको पताएंगे इस दुनिया में एक ऐसा घर भी मौजूद है जिसकी वास को किसी और चीज से नहीं बलकि आइफोंस का इस्तमाल करते हुए ही बनाया गया है मिलिए वियतनाम की ग्योहें मिनियन हें से जिन्होंने की 2000 से भी ज़्यादा पुराने और खराब हो चुके आइफोंस को खरीद कर अपने घर की में एंटरेंस वाली वाल पर ही कुछ इस तरीके से लगवा डाला अमेजिंग बात यह है दोस्तों कि ग्योहें को ऐसा करने के बाद रातो रात ही वियतनाम में काफी बड़े स्केल पर पॉपुलेरिटी भी मिल गए और यह चीज वास्तम में काफी ज़्यादा अजीब है जहां पर एक शक्स ने अपने घर को कुछ अलग दिखाने के लिए ही कुछ इस तरीके के अजीब से कारनामे को ही करवा डाला यहां जहां को ताज महल सफेद ही क्यों बनवाना पड़ा असल में दोस्तों बात अगर प्रिजेंट डेट की की जाए तो प्रिजेंट डेट में भारत के अंदर 116 ऐसे मॉन्यूमेंट्स मौजूद हैं जो कि आर्केलोजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अंडर आते हैं और ब लाल और क्रीम कलर के स्टोंस का इस्तipl COMMाल करते हुए बनाया जाता था तो फिस सवाल तो यह ऊटता है कि जब उस समय पूरी दुलिया लाल और क्रीम कलर के स्टोंस के पीछे पड़ी हुई थी तो शाहां जहां patient को सभी सखमर्ण करते हुए क्यों? प्राचीन विदमानों की बात अगर मानी जाए तो कहीं न कहीं बात पूरी तरीके से साफ हो चुकी है कि शाँ जहां ताज महल को जन्नती आभास देना चाहते थे यानि कहीं न कहीं शाँ जहां का ये मोटिव था कि जब भी कोई बी इनसान ताज महल को विजिट करने आये तो उसको ऐसा लगे कि वो इनसानी दुनिया से दूर जन्नत में आ गया हो आप क्योंकि वाइट कलर पीस और रिलेक्शेशन को लेका राता है तो कहीं न कहीं ये कारण हो सकता है जिसके चलते हुए शाँ जहां ने पूरे ही ताज महल को वाइट संगमर मर का इस्तमाल करते हुए बनवाया था अब दोस्तों बात अगर दूसरी थियोरी की की जाये तो वो है मुम्ताज महल का फेवरेट कलर असलम दोस्तों बहुसे प्राचिन दस्ताविजों से बात पूरी तरीके से साफ हो चुकी है कि मुम्ताज महल को वाइट कलर काफी जादा पसंद था तो कही न कहीं यह possibility भी बनती है जिसके चलते हुए शाह जहां को ताज मेल white color का ही बनवाना पड़ा अब दोस्तो बात अगर तीसरी theory की की जाये तो वो है scientific theory असलम दोस्तो ताज मेल के निर्माट से कुछ स्थाल पहले ही भारत की मकराना में white marble की खोज की गई थी तो अब यहां पर सबसे बड़ी possibility ये भी generate होती है कि क्योंकि ये marvel उस समय का सबसे ज़ादा आधोनिक marvel था तो शाजहां ने पैसे की चिंता ना करते हुए काफे उचे दामों पर इसी marvel का यूज करते हुए अपने दिल की सबसे खास building को white marble का यूज करते हुए ही बनवाया तो finally अब आप उन सभी theories के बारे में भी जानते हैं जो हमें ये बताती हैं कि आखिर क्यों शाजहां को ताजमेल सफेद कलर का ही बनवाना बड़ा दोस्तों किसी ने घूबी काया कि पैरो गया जितना ज़रा बटा चायों नहीं का मैं तो इस वीडियो को दिलकुल कर like, share और comment ज़रूर कीज़ेगा आप चाहें तो मुझे सिग्रेम पर भी फॉलो कर सकते हैं वहाँ भी मैं शॉक्षर फैक्स और बैकि से मोमेंट्स को टाम टू टाम शेयर करता रहता हूँ साथ ही साथ अपनी knowledge को और ज़रा boost करने के लिए आप इस playlist को भी check out कर सकते हैं जैहिन